तो यार तुम लोग को क्लैश एट the castle का Roman Reigns versus Drew McIntyre match याद ही होगा। हाँ वही मैच जहां पर सोलो सिकोआ ने अपना डेब्यू किया था। और अभी तो जिस तरीके की चीजें चल रही हैं भाई साहब, तुम लोग को रोमन रेंस के हर मैच याद आ रहे होंगे। तो भाई साहब उस टाइम के हमारे Money in the Bank winner Austin Theory का एक इंटरव्यू में ये कहना है कि भाई उस मैच में मैंने अपना Money in the Bank cash in कर लिया होता और मैं बन गया होता अनडिस्प्यूटेड WWE चैंपियन, लेकिन एक बंदे की वजह से मैं चैंपियन नहीं बन पाया। उस एक बंदे ने मेरा मोमेंट छीन लिया। अब भाई तुम लोग समझ गए होंगे कि ऑस्टिन थियरी किसके बारे में बात कर रहे हैं। उस मैच में जब ऑस्टिन थियरी अपना Money in the Bank cash in करने के लिए आए थे तब टाइसन फ्यूरी ने उनके ऊपर अटैक कर दिया था, जिसकी वजह से वो अपना Money in the Bank cash in नहीं कर पाए थे। अब भाई ये तो ऑस्टिन थियरी का कहना है, तुम लोग बताओ यार, जहां पर ड्रू मैकेंटायर मौजूद है, रोमन रेंस मौजूद है, वहां पर ऑस्टिन थियरी अपना Money in the Bank cash in कर सकते थे। अच्छा, इसके अलावा इंटरव्यू में भाई साहब ऑस्टिन थियरी ने रॉक को लेकर की भी बातें बोली हैं। वो बोलते हैं कि भाई इस बंदे ने मेरा सेगमेंट खराब किया था, इस बंदे को मेरे से डर लग रहा था, इसीलिए इसने मेरे को पीपल्स एल्बो दे दिया था और मैं इससे रसलमेनिया में मैच लड़ना चाहता हूं। तो देख लो भाई साहब ऑस्टिन थियरी के ख्वाब, मतलब हम लोग चार साल से Roman Reigns versus the Rock का मैच रसलमेनिया में देखना चाहते हैं, बट इनको रसलमेनिया में रॉक के खिलाफ मैच चाहिए। खैर यार हम लोग बात कर लेते हैं कल होने वाली स्मैकडाउन की। तो भाई king and queen of the ring के अंदर Logan Paul undisputed WWE champion तो बन नहीं पाए, और यार समझदार थे वो, उनको मालूम था कि वो कोडी रोड्स से जीत तो पाएंगे नहीं, इसलिए उन्होंने अपनी चैंपियनशिप दाव पर नहीं लगाई। तो कोडी रोड्स से तो उनकी स्टोरी फिनिश हो चुकी है, बट यार कुछ हफ्ते पहले या फिर कहें एक या दो हफ्ते पहले हम लोगों ने बैक स्टेज लोगन पॉल और LA Knight का आमना सामना देखा था। तो मुझे लग रहा है भाई कि LA Knight Logan Paul के नेक्स्ट अपोनेंट हो सकते हैं, जो कि क्लैश एट the castle के लिए लोगन पॉल को चैलेंज कर सकते हैं। इसके अलावा भाई साहब हमें कल की स्मैकडाउन के अंदर बैली और पाइपर नेवन के बीच में एक स्टील केज मैच देखने को मिल सकता है। अच्छा यार निक ऑल्डिस और AJ Styles के बीच में भी कुछ खिचड़ी पक रही है, ऐसा लग रहा है कि WWE इनका एक मैच करवाने का प्लान कर रही है, तो इनका भी हमें एक सेगमेंट देखने को मिलेगा। इसके अलावा नाया जैक्स अपना सेलिब्रेशन करने वाली है, क्योंकि भाई वो new queen of the ring जो बनी है। इसके अलावा यार कल हमें केविन ओवेंस का मैच देखने को मिल सकता है ब्लड लाइन के किसी मेंबर के साथ में। आप लोग को याद होगा पिछले हफ्ते की स्मैकडाउन के अंदर केविन ओवेंस ने रैंडी ऑर्टन को बचाया था ब्लड लाइन के मेंबर से। यार केविन ओवेंस घूम फिर के ब्लड लाइन की स्टोरी में इन्वॉल्व हो ही जाते हैं। एंड भाई कल के शो पर हमें कोडी रोड्स भी देखने को मिलने वाले हैं, और हो सकता है कि कल हमें कोडी रोड्स का नया अपोनेंट भी देखने को मिल जाए, जो कि क्लैश एट the castle के लिए उनको चैलेंज करे अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप के लिए। आपके हिसाब से वो अपोनेंट कौन हो सकता है कमेंट में बता देना। बाकी क्लैश एट the castle की डेट एंड टाइमिंग जो इंडिया में होने वाली है उसके ऊपर मैं वीडियो बना चुका हूं, आई बटन पे जाके देख लेना। वीडियो के अंदर इतना ही। WWE की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर।